नमस्कार दोस्तों मैं राज विर्शाह और आप देख रहे हैं The Newspaper दोस्तों इस समय हम है JNU Campus के बाहर और यहां पर JNU के स्टुडेंट है जिस तरह से आपने देखा कि JNU की दिवालो पर ब्रहमन भाराच छोडो बनिया भाराच छोडो लिखा गया है इसके बाद खून को लेकर तरह सरे की बाते आपको आपने मीडिया में और हमारे चैनल के माध्यम से देखी हैं और JNU के चात हमारे साथ है जानने की कोशिस करते हैं कि आखिर कर यह किसने किया है और कौन सी विचार धारा है जो यह सब कर रही है हमारे साथ बहुत से चात रहे हैं क्या नाम सर नाम सिध्धांत मिश्रा है मिश्रा जी क्या हुआ है यह जो पूरा का पूरा मैटर पहले हमारे दर्सकों को आप बताईए यह नारे कोई ब्रामण बनिया और समण समाज के विरोद में नहीं लिखे गाए हैं डॉक्टर प्रवेश कुमार चौधरी जो विश्विंदु परिशत के राष्टी प्रवक्ता है और स्कूल आफ इंटरनेशनल स्टेडीज में असिस्टन्ट प्रोफेसर है वो दलित समाज से आने वाले एक प्रोफेसर है उनके चैंबर पर लिखा गया है गो बैक टू शाखा यानि कि संग की विचारधारा से संबंद रखने वाले लोगों से इस प्रकार का द्वेस यह कहीं न कहीं जो लेफ्ट के लोग हैं उनकी संकीन मानसिक्ता को उनकी संग की समाजिक समरस्ता की बात करता है और लोग प्रीटा बड़ी उससे भैभीत करके लोगों ने किया है हाला कि बहुत कोई विशेश प्रभाव नहीं पढ़ने वाला है और आने वाले समय में जब भी चात्रसंग के चुनाओं होंगे माकूल जवाब लेफ्ट के लोगो अगर यह समझता है कि जैभीम के नारे लिख करके और एक वर्ग विशेष को गाली दे करके वह कोई अपना अगर श्राइब करके और दूसरी तरब विशेष के लोगों को गाली दे करके और सिर्फ समाज के लोगों को नहीं या आपको समझने की ज़ुरत है उनकी वह हिताइसी नहीं है पिछड़े समाज के उनका पूरा जोर इस बात पर है कि किस प्रकार से जवारला नरुव शुद्धाले में सवहाद के महौल को भंग किया जाए और तोड़ने की राजनीत जो वर्षों से करते हैं उस राजनीत को और कैसे प्रबल किया जाए खून के नारे लिखे गए है क सपना खून का वर्षों के बिखते हैं इस भूरा पूरा इतिहास ही खून MAS Łविशुआस करता है लेफ्ट हिंसा करने में ही विश्वास करता है आपने देखा है पिछले कुछ वर्षों में पिछले लगतार कई वर्षों मैंसी तमाम घटनाई हुई जब लेफ्ट ने अपना पॉलिटिकल हितु सिध करने के लिए आम विद्यार्थियों का खून बहाया है तो यह जो नारे लेफ्ट ऐसे नारे लिख करके अपनी प्रविर्ति का अपनी अपने चरीत्र का परिश्य दे रहा है तो जीतेंगे च्छात्रसंग में एभी भी की लोग क्या च्छात्रसंग से इसको जोड़कर देख रहे हैं चुनाओ को लेकर देख नहीं नहीं देखिए मैंने क्या कहा मैंने कहा कि आने वाले समय में जब कभी भी च्छात्रसंग चुनाओ होंगे यानि कि अगर कुछ संगठन है क्यामपस च्छात्रसंग चुनाओ जो होता एक उस्सव होता है वहां पर सारे संगठन जाते हैं तो लेफ्ट के लोग जब अपनी इस वीचारधारा को लेकरके तोड़ने वाली विचारधारा को लेकर के वहां जाएंगे तो तो जवाहरलाल नरुवी शुद्धाले का आम छात्रों को जवाब देगा और निश्चित रूप से आने वाले समय में लिफ्ट का फूंड सफाया पूरे देश से वह साफ हो चुके हैं जैनियू से उनको प्रति विद्यारती प्रशत की बढ़ती लोग प्रियता से भाइबीत होना यह सभावी कुरूप से लेट की लेट का काम है और आने वाले समय में इसका माकूल जवाब आम विद्यारती लेट को देगा जैनियू कैंपस के अंदर ब्रहमडों के प्रति इतनी नफरत समट सम समाज के अगर में बनियों की बात करो वह लिखना बनिया गोबैक क्या देख रहे हैं किस नजरीय से देखते हैं क्या ब्रहमडों से इतना मतलब लोगों को वह हो गया कि उनको धितार रहें नारे लिखे जा रहें जेनियू के अंदर यह जो चीज लिखी गई है मेरे करके लिखी गई है कि आपका यहां से खून बहेगा आपको यहां से मार कर निकाल दिया जाएगा जो एथनिक जिनोसाइड जो कश्मीर में आप 1990 का समय देखें तब वहां कश्मीरी पंडित रहते थे तो उनके घर के सामने तीन चीज़ें लिखी जाती थी रलिव गलिव मैं हवा में नहीं बोल रहा हूं यह चीज ओन रिकोर्ड चीज़ें आज भी अगर डाटा उठाके देखेंगा वीडियो उठाके देखेंगा वहां से जो मस्जिद थे या रोड से आज भी चिलाने की वाज आती थी कि रलिव गलिव या चलिव जो कश्मीरी पंडित रहते हैं वह या आज से नहीं बहुत पुराने समय से जुल मिलकर रह रहे हैं और किसी एक समाज को टार्गेट कर देना ब्रहमन भारत छोड़ो यह चीज टोटली शेम्फिल अगर मैं किसी एक परसन की बात करूं किसी परसन के प्रति लिखा गया है कि पूरा यूश्टी में जो दोनों चीज़ों के लिए लिखा गया है कुछ हमारे जो प्रोफेसर हैं मंदना मिश्रम हैं जिनको इन वामपंधियों ने जो फी हाइग मुमेंट था उस टाइम पे तीन दिन के लिए अपने चैंबर में जो इनका चैंबर था वहां पे उनको कैदी बना कर रख लिया गय गया था ना उनको पानी पीने तक की फैसलेटिक नहीं थी यह हमारे दो प्रोफेसर है डॉक्टर परवेश सर उनके ओफिस के सामने लिखा गया गया गो बैक टू शाक्या को दिखाता है शाख्या से आपका क्या मतलब है कि कोई आतंगवादी संगटन तो है नहीं आरे से कि वहाँ पर आतंगवाद सिखाया जाता है या किसी को मारने की बात सिखाया जाती है देश प्रेम के लिए और देश जोडने की बात की जाती है तो यह चीज़ टोटली शेमफुल है सर यह जो नारे लगाए गए अभी आपने देखा कि ब्रहमन भारत चोड़ो बनिया भा पर यह लोग सबसे बड़ा आतंगवादी ब्रहमनवादी लिख करके और समय समय पर यह से कास्टिस्ट और जिनसाइडल रिमार्क्स लिखते रहते हैं यहां के वंपंति संगठन काई इसमें हमेशा से हाथ आया है और जैसा कि हिस्ट्री रिपीट सिर्फ इस बात को हम लो करने आता है उनकी पढ़ाई लिखाई को यहां पर बरबात करना यह लोग जो डिंडोरा पीड़ते हैं कि फेमिनिजम स्टू फेमिनिजम का डिंडोरा पीड़ते हैं और जा करके महिला प्रोफेसर को लॉक करते हैं यह इंसका वैचारिक जो दोगला पन है यह आज से जिन के लिए वर्चू के आकसेस नहीं दिया गया था और उन्हें खाने पीने के लिए उन्हे नहीं दिया गया था तो भी वाह वाँपंथी संगतने यहां के महोल बिगाड़ने मों कोई कसन नहीं चोड़ते। जब कावेरी होस्टल में रामनामी का पूजा के लिए जब ओर्गनाईजेशन होता है वहाँ पर भी घलल डालते हैं। जब जब کसी भी तरह की की ओर्गनाईजेशन हम लोग करने की कोशिस करते हैं, तो वहाँ जाकर कि इनका खलल डालना ही इन içinkा काम होता है। जेन्यू उनिवर्सिटी जो की नंबर वन उनिवर्सिटी है देश की जहां पर चात्र विभिन कोनों से आते हैं कि हम पड़ें अपना बविश्वनाएं वहां के चात्रों को बरगलाएं और वहां पर डॉमिनेट करते हैं ऐसी आडिलोजी वो दिखाना चाहते हैं और तबी जाकर के जेन्यू साइड की बात करते हैं रक्तपात के लिए लोगों को साते हैं इन सब पर पकड़के इन पर पीयसे एक्ट लगाना चाहिए पियसे की धराओं के सहतिन पर जो करेवाई होनी चाहिए मेरा प्रसासन से युनिवर्सिटी प्रसासन से यही अनुरोध रहेग चाहिए एक बाद है भारात जोड़ो यात्रा कर रहे हैं कैसे देखते हैं जब भारत तोड़ने की बात हो रही है धर्म के नाम पर बटवारे की बात हो रही है तो क्या मन में चलता है इस्टुडेंट डाइफ में क्या मन में करते हैं इसी विचारधाराओं का और यह जो समर्थन करते हैं जा करके की स्टेट हुट सेपरेट करने इनकी तरह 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 आपको याद होगा कि आज से जब हम लोग धनुशकोडी के पास में जो रामसेतु बनी है रामसेतु के मुद्धे पर यह बोले थे कि ऐसे किसी स कद के नेता है उसका नेता के हिसाब से बात नहीं करते हैं उनके पर्दानमंत्री के खिलांप में मनुम overboard सिंग के खिलाब में पाकिस्तान के जो प्रणी परधानλοमन्तरी को उमीद्वार थे अभी वर्तमान के परधानल मंतरी उन्होंने आवाज उठाई कि होड़ा यू कि तुम हमारे परधानल मंतरी के बारे मैं इसा बोलू लेकिन यह जाकर कि विदोष्ट में ही हमारे एक सरकार के खिलाब बात करते हैं जो कि इनने नहीं करना चाहिए तो यह भारत जोड़ने का काम करते हैं समझना चाहूंगा एबीवीपी इसको लेकर क्या करना चाहता अगर एबीवीपी की बात करेगा राष्ट्वाधी संग कहा जाता राष्ट्वाधी छात संग है तो क्या करेगा आने वाले समय में देखिए निश्चेत तौर पर एबीवीपी देश को जोड़ने की बात करता ह जहां एक और लेफ्ट देश को तोड़ने की बात करता है और अब ने देखा कुछ वर्ष पूर्व लेफ्ट ने लेफ्ट से समधीत लोगों ने यहां डेश तोड़ने के नारे लगा है वहीं ABVP देश जोड़ने की बात करता है अभी कुद्धिनपूर भी हमने जनजाती दीवस मनाया अभी हम आने वाली छहतारी को समाजिक समता दीवस मनाने जा रहे हैं तो ABVP अपने कारकरमों के माध्यम से सदय समाजिक समरस्ता का संदेश समाज में देती रही है और हम जाति पंथ से उपर उठ करके चात्र हितों मे काम करने वाले संगठन है और हम अपनी इस विचारधारा पर बने रहेंगे और लेफ्ट के लोगों का असली चहरा जो उनकी विद्वेश पून राजनिती है समाज को तोड़नी की बाटनी की राजनिती है वो आज देश की जनता समझ चुकी है और जिस तरह से लेफ्ट का सफाया पूरे देश से हो रहा है और हो चुका है अगर जेन्यू से उनको कुछ उमीदें है कि जेन्यू में अपना किला बचा पाएंगे तो ये उनकी भारी भूल है आने वाले समय में वो जेन्यू से भी साफ हो जाएंगे कोई ऐसी बात नहीं करते हैं आपको याद होगा जब एक बार देश विरोधी नारे जबारला अलिरू विश्विद्धाले में लगाए गए थे उस समय लेफ्ट के लोगों को आ करके आद्रणी राहूल गांधी जी ने समर्थन दिया था तो राहूल गांधी जी एक तरफ आपका बहुत बहुत तो यह समझ लीजिए कि जेन्यू के चात्र हैं और जिस तरह से आपने देखा कि ब्रहमण भारत छोड़ो बनिया भारत छोड़ो के स्लोगन्स दिवाल पर लिखे गए यहां तक कि जैभीम के स्लोगन्स भी दिवाल पर लिखे गए आकर कर इसके पसके बाहर हम खड़े होकार इस समय ग्राउंड रिपोर्ट आप तक पहुचानी की कोशिस कर रहे हैं लेकिन यह समझने वाली बात होगी कि आखिर कर इसके पीछे कौन सी वो मान सिकता है जो इस तरह के नारे बार बार जेन्यू के अंदर जिस तरह से भारत के टुकड़े होंगे इंसाला इंसाला के नारे इससे पहले आपने देखे इससे पहले आपने बहुत सारे देश विरोटी गतिवी दियां भी जेन्यू के अंदर देखी और अब फिर एक बार ये नारे आपको दिखाई दे रहें एक तरफ अगर बात करें भारत जोडने की बात हो रही है तो इधर अब ब्रहमण और बनिया भारत छोड़ों के नारे लगाए जाए रहे हैं बैरहाल आगे क्या होता इस मुद्धे पर बने रहे हैं दनीश वेपर के साथ मैं हूँ राजबिर्शा